पैसा सबको चाहिए चाहे वो एक मिडल क्लास इंसान हो एक अपर क्लास इंसान हो या गरीब जो आज फूखा सोया है और किसी को एक वेल सेटल और स्टेबल लाइफ चाहिए For that, we need money Don't worry, मैं यहाँ कोई money marketing ट्रिक्स सिखाने नहीं आया हूँ बलकि एक concept के बारे मैं बात करने आया हूँ जिसे आप सच में बहुत पसंद करने वारे है एक इनसान की financial understanding ही decide करती है कि वो पैसे को किस नजर ये से देखता है और कैसे handle करता है एक मिडल क्लास आदमी दिन भर जी जान लगा कर काम करता है ताकि वो अपने basic needs को पूरा कर सके लेकिन उसके बाद भी उसकी basic needs बड़ी मुश्किल से meet हो पाती है और मिडल क्लास आदमी अगर कुछ out of the box जाकर करना भी चाहे तो पहले तो वो easily possible होता नहीं है और अगर थोड़ा हाथ पर मार कर वो try भी करे उसके लिए उससे पहले उसको proper budgeting करने पड़ते है यह सोचना पड़ता है कि कहां से हम पैसे कम करें कटोती करें फिर जाके वो कुछ extra सोच पाता है लेकिन वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कुछ घंटों की meeting से अटेंड करके लागखो क्रूरों कमा लेते हैं उसके दिमाओ में क्या है उसने बड़ी मज़ीदार بात बोली उसने बोला यार पैसे तो बहुत है दुनिया मेंáiं बस मेरे अगाउंट में नहीं है कमा लेंगे फिर चलेंगे टिर्प पे उसने यह बड़ी मज़ी आगमे बोली थी लेकिन मुझे यह बात बहुत परफेक्ट लगी सही तो कहा उसने पैसे की कमी थोड़ी दुनिया में उसके मालिक चेंज होते रहते हैं एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर रहते रहते हैं सारे पैसे यह कंसे बड़ा इंट्रेस्टिंग है मैकसिमा मिडल क्लास अपनी पैसे को सिर्फ अर्न करके सेव करने में लगा हुआ है और दरसल पैसे को सेव करने से ज़्यादा जरूरी है पैसे को सही जगा इन्वेस्ट करना और उससे भी ज़्यादा जरूरी है अपने इंकम को बढ़ाना क्यूंकि जब तक आप अपने बेस समझ लो आपकी एंकम exponentially grow करने वाली है जट में explain आपके time से जितनी ज़्यादा value किसी जगां की बढ़ती है उतने ज़्यादा बड़े मालिक बनो गया पैसे हमें ज़्यादा पैसे इकट्थे नहीं करने अपने अगाउंट में क्योंकि पैसे तो आते जाते रहेंगे वो बस एक circulation बना हुआ है ना पैसे को आने का और जाने का उसका एक बड़ा हिस्सा बनना है और वो कैसे होगा अपने आपकी value बढ़ा कर जितनी value बढ़ा होगे उतने बड़े circulation का हिस्सा बनोगे famous author Jim Rohn ने कहा है you don't get paid for your time you get paid for the value you put in the time businessmen's एक घंटे की meeting अटेंड करके करोडों की दील करते है celebrities एक show के लिए करोडों रुपे लेते हैं और वहीं एक मज़़ूर पूरे दिन पसीना निकालने के बाद सिर्फ 500 रुपे कमाता है पता है क्यों? क्योंकि मज़़ूर सिर्फ दो लोगों की life effect करता है एक खुद के पूरे दिन मेहनत करके और दूसरा उस इंसान के जहां उसने काम किया है एक contractor की नीचे पचास लेवर काम करते हैं और वह सभी लेवर उस contractor से कई ज़्यादा physical मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी सबसे ज़्यादा earning होती है contractor की क्योंकि पचास लोगों को deal कर रहा है वो contractor और पचास लोगों के life को effect कर रहा है जब एक celebrity आता है वो हजारों लाखों की तादाद में महाविल लोग आते हैं उसके काम करने का तरीका चाहे जो भी हो और उसके आने से बहुत सारे लोग influence हो रहे हैं effect हो रहे हैं कई जगा sales बढ़ रही हैं कई जगा tickets भी कर रहे हैं और वहीं उसकी value बढ़ रही है तो ये एक simple concept है increase your value to increase your income और कैसे आप अपने काम को ज़्यादा से ज़्यादा logo के काम में ला रहे हो इस पर depend करता है आपका income ज़रूरी नहीं कि business money इस concept को use करें एक entrepreneur भी अपने काम से करोडो लोगों को influence करता है आप खुद फरक देख पा रहे होगे कैसे वो लोग जो सिर्फ limited logo तक ही अपने काम को पहुँचा आ पा रहे हैं उनकी income भी limited है और वहीं दूसरे लोग अपने काम से maximum logo conference करते हैं और उनकी income भी maximum होती है अब हम ये तो समझ गए हैं कि value बढ़ाने से भी income बढ़ती है पर value बढ़ाएं कैसे और कौन सी values देखो जब हम किसी एक ऐसे इनसान को देखते हैं जो कोई अच्छी post hold कर रहा है उसके में होती एक sense of responsibility वो अपने काम की responsibility लेता है उसके नीचे जो भी system आता है उसके अंदर जितने भी लोग काम कर रहे हैं अगर वो अच्छा काम कर रहे हैं तो उसका सारा credit उस इनसान को जाता है लेकिन अगर वो गलत काम कर रहे हैं पर क्रिटिसिजम भी उस इंसान को ही सहना पड़ता है। आपको अपने काम की रिस्पॉंसिबिलिटी लेनी आनी चाहिए। तब ही आप एक लेवल अप जापा होगे। आप अपने हाथ खड़े नहीं कर सकते। कई बार गलतिया भी होंगी, उसको भी आपको एकसेट करना आना चाहिए। जब भी आप किसी बड़े मुकाम पर पहुँचने के लिए एक गोल सेटिंग करते हो, तो आपके दिमाग में ये चीज बड़ी क्लियर होनी चाहिए, कि आपको कई सारे सेट बैक्स, कई सारे फेलियर्स फेस करने पड़ सकते हैं। और उन सभी को कॉजिटिवली लेके, उन सभी से सीख के आपको आगे बढ़ना है, ना कि डिप्रेशन होना है। इसके लिए आपको mentally और physically दोनों healthy होना पड़ेगा। अब आते हैं next सबसे जरूरी quality, humbleness बहुत सारे लोग थोड़ा सा knowledge अचीब करने के बाद अपने आप काफी smart समझने लगते हैं। और वो सीखने वाले जोन से बाहर आके, सिखाने वाले जोन में आ जाते हैं। बट दिस इस रॉंग। You don't have to think like you know everything, in fact आपको एक learning nature हमेशा maintain करना चाहिए अगर आपको grow करना है, इससे आपके अगल बगल वालो से आपकी bonding भी अच्छी बनी रहती है, और वो आपका support भी करते हैं, और आपको हमेशा एक growth perspective मिलता है। Last but not the least, हम बात करेंगे honesty के बारे में। खुझ से हमेशा honest रहना चाहिए, अगर आपने कोई target set किया है या schedule किया है, और किसी reason से वो आपने पूरा नहीं किया, चाहे कोई भी reason हो, आपको time नहीं मिला हो, आप busy हो गए या थोड़ा बहुत आलस आ गया हो, उसको accept करो, at least acknowledge करो, modify करो अपने राष्टे को, अपने target को but don't be ignorant, ये मत बनाओ, बहाने खुझ से मत बनाओ, कि मुझे नहीं पता, ये हो सकता है किसी और की गलती हो, accept करो चीजों को, तब जाके आप grow कर पाओगे, इन सब qualities को अपने अंदर लाकर आप अपने आपको एक बहतर इंसान बना सकते हो, वो कावत है ना, जो दिखता है, तो अपने आपको निकार हो, और चमको इस दुनिया में, तो दोस्तो, I hope, आप समझ गए होगे, कि इनकम बढ़ाने के लिए महनत से ज़्यादा जरूरी है, अपने values बढ़ाना, I hope, आपको मेरी बातें अच्छी लगे हो, thank you for listening.